Episode 5 with Minal Singhvi, Suman versus Human.
हम लोग एक एनुअल रिया, रियलिटी शोज भी करते हैं। मैं मुझे बताते हुए बहुत खुशी होती है कि radioudaan जो पहला ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसने डिसेबल्स के लिए रियलिटी शोज का शुरुआत की थी। जिस लड़की ने पहली बार जो उड़ान आइडल का खिताब जीता था उसे यूएस में भी लाइव कॉन्सर्ट करने का मौका मिला।
Wow. Good evening, Minal. Thank you so much for coming into our show, Suman versus Human. So, Minal, you are a fantastic woman because you are empowering a lot of blind people in the country through a internetradio called Radio Udaan.
Thank you Suman.
You are a co-founder and uh, also you are inspiring a lot of blind sportsmen in Telangana. I would like to know more and more about you through this show, Minal. So welcome.
Thank you Suman, thank you so much.
So Minal Singhvi, please, ये सब मतलब how all this started? Tell me briefly about you.
Um, I lost my vision in 2007. Uh, मुझे बीपी का प्रॉब्लम हो गया था। एक्चुअली सेकेंड डिलीवरी के टाइम मुझे थोड़ा बीपी का इशू था। बट uh, जब 2007 में काफ़ी रिकवर हो गई थी क्योंकि डिलीवरी मेरी 2003 में हुई थी। लेकिन बाय ऑफ सडनली मुझे लो बीपी का प्रॉब्लम आ गया था और उस वक्त मैं डॉक्टर से जब मिलने गई थी तो उन्हें लगा कि अ, नींद प्रॉपरली नहीं होने के कारण मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है। तो उन्होंने मुझे जस्ट एक नींद का इंजेक्शन दिया था और वो इंजेक्शन मुझे रिएक्ट कर गया था। तो I was coma for 15 days that time and जब मैंने आँख खोली तो मुझे पता लगा कि आँखों में रोशनी नहीं रही।
Before that, मतलब आपकी सेकंड डिलीवरी से पहले आपको आईसेट नॉर्मल था?
हाँ हाँ बिल्कुल, मतलब सेकेंड डिलीवरी मेरी 2003 में हो गई थी, बट उसके बाद भी 7 साल तक बिल्कुल नॉर्मल था, कोई प्रॉब्लम नहीं था।
ये तो ऐसा हो गया कि रातों रात आपकी रोशनी चली गई।
दिन में, रात में नहीं।
<laughs>
एक्चुअली अर्ली मॉर्निंग 4 ओ क्लॉक को मैं हॉस्पिटल गई थी क्योंकि मुझे बहुत बेचैनी हो रही थी उस वक्त। तो जब डॉक्टर ने बीपी चेक किया तो इट वाज 30 ओनली, सिर्फ 30 पे मेरा बीपी था, इतना लो हो गया था।
ओ।
तो उन्होंने मुझे ग्लूकोज़ चढ़ाया और हालाँकि उस वक़्त शायद नहीं चढ़ाते हैं क्योंकि समर का टाइम था और समर में इतना अर्ली मॉर्निंग में ग्लूकोज़ नहीं चढ़ाते हैं। और वो नींद का इंजेक्शन उन्होंने तो ख़ैर अच्छा ही सोच के दिया था बट वो क्या रीज़न था पता नहीं बट जो होना था हो जा होना ही होता है तो बस इसीलिए ऐसे हो गया सब।
मुझे बताइए मीनल जी, जब आप कोमा में थी, कोमा से जब आप वापस आए दुनिया में, आप बता रहे थे कि आपकी रोशनी नहीं थी। जब आप आँख खोली पहली बार तो आपकी रोशनी नहीं थी, तो आपका मतलब आप कैसा महसूस की थी लगता टाइम?
जी। एक्चुअली उस वक़्त ये था कि अ, वो होता है ना कि एकदम से सडन में कोई हमें बताता भी नहीं है कि इसको शॉक लग जाएगा। तो फैमिली ने मुझे किसी ने कुछ बताया भी नहीं कि ऐसे हो गया। उन्होंने कहा कि बस एक छोटा-सा हादसा हो गया है, 15-20 दिन में तुम ठीक हो जाओगे, सब कुछ दिखने लग जाएगा नॉर्मली। और मुझे भी जब मतलब ऐसे इतना लगा नहीं कि अच्छा मैं लाइफ लॉन्ग के लिए ही देख नहीं पाऊँगी, ऐसा कभी सोचा उस वक़्त मेरे मन में ख़्याल भी आया नहीं था। और बहुत अच्छा प्लेज़ेंट मौसम मतलब रहा, एटमॉस्फेयर रहा हॉस्पिटल का, उन्होंने बहुत अच्छा केयरिंग किया। मुझे धक्का तब लगा जब डॉक्टर मतलब मैं जब मुझे रूटीन चेकअप के लिए डॉक्टर आई थी, जब मैं कोमा से बाहर आ गई थी तब। तो उस वक़्त मैं लेटी हुई थी और उन्हें लगा कि शायद मैं सो रही होंगी। तो तब उन्होंने बोला था कि कम से कम साल भर लगेगा इसको चलने-फिरने में, अपना मतलब बॉडी मेरा पूरा कोमा में चला गया था ना, तो उसके कारण बॉडी पूरा अ, जाम हो गया था, तो कुछ भी काम नहीं कर रहा था, कोई भी पार्ट में हाथ नहीं उठा पा रही थी, पैर नहीं उठा पा रही थी। हालाँकि मैंने उस वक़्त नोटिस भी नहीं किया इन इन सब बातों को, सिर्फ़ मुझे ये पता था कि मुझे दिखाई नहीं दे रहा। बट जब डॉक्टर ने बोला कि मैं चल फिर नहीं सकती, मुझे साल भर लगेगा रिकवर करने के लिए, तो वो बड़ा शॉकिंग था मेरे लिए, क्योंकि मुझे लगा कि अगर मैं चल फिर भी नहीं पाऊँगी, एक तो मुझे दिख नहीं रहा, अब ये लोग बोल रहे हैं 20 दिन में आ जाएगी, आएगी नहीं आएगी ये भी मुझे नहीं पता। लेकिन अगर मैं चल नहीं पाऊँगी तो वो बहुत मुश्किल हो जाएगा लाइफ में आगे। तो फिर अ, जब डॉक्टर ने मेरी तरफ देखा तो उन्हें पता लग गया था, तो उन्होंने मुझे बोला था कि don't worry, बहुत अच्छा उन्होंने मतलब काउंसलिंग किया। बट मैंने डॉक्टर को एक ही बात बोला था कि डॉक्टर मैं जाऊँगी तो अपने पैरों पे चल के ही जाऊँगी इस हॉस्पिटल से, अदरवाइज़ मैं यहाँ से नहीं जाऊँगी। ये बात मैंने उनको कही थी। और 1 महीने के अंदर-अंदर ही मैं उस हॉस्पिटल पे चल के आई हूँ। जब डॉक्टर आई थी खुद मुझसे मिलने के लिए, तो व्हीलचेयर लेके आई थी मुझे बाहर तक छोड़ने के लिए। मैंने कहा व्हीलचेयर नहीं, मैं अपने पैरों से चल के ही जाऊँगी। तो वो खुद अपने सारे स्टाफ को लेके आई थी कि मतलब इसके will power ने इसने चल के दिखा दिया। जो लड़की साल भर में रिकवर होने वाली थी, इसने पंद्रह दी-, तीस दिन में अपने आप को रिकवर कर लिया।
ऑसम, फैंटास्टिक, फैंटास्टिक। मतलब this is like you know self confidence have made you stand and walk.
या वो काफ़ी अच्छा था क्योंकि उस वक्त ना थोड़ा अच्छा, एक तो क्योंकि विजन चला गया था उसका मुझे दुख भी नहीं हुआ था और काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिला था हॉस्पिटल के स्टाफ से। उस वक्त काफ़ी, अ, नाम भी पेपर में भी आ गया था, टीवी वगैरह में भी उस वक्त आया, तो काफ़ी अच्छा फील हो रहा था उस वक्त कि देखो चलो कुछ नहीं, मैं आगे चल के कुछ ना कुछ तो कर ही लूँगी <laughs> करके, एक वो कॉन्फिडेंट वहीं से बिल्ड हो गया था मतलब मुझे।
ओके, तो आपको कब पता चला कि दैट आपको परमानेंटली एक ब्लाइंड की तरह जीना है, आपके जो आँखों की रोशनी है कभी भी वापस आने वाली नहीं है?
अ, अगर मैं पेरेंट्स का सोचूं तो मुझे आज तक भी वो ये फील नहीं करने देते कि अब मैं कभी नहीं देख पाऊंगी। <laughs> इनफैक्ट जब मैं डॉक्टर से मिलने गई तो उन्होंने भी यही कहा था कि जैसे आपकी विजन गई है वैसे ही आ भी जाएगी। और इत्तेफाक ये रहा कि 2010 तक हर साल मेरे साथ हुआ भी ऐसे ही, विजन आई और फिर चली जाती थी, आती और चली जाती थी। उस वक्त एक डॉक्टर थे, अ, उनका मैं ट्रीटमेंट ले रही थी, मसूरी से वो हैदराबाद आते थे कैंपनिंग कैंप करने के लिए। तो उनका 9 डेज का कैंप होता था। 9 डेज में मैं दिन में 2 बार उनका ट्रीटमेंट लेती थी और जब वो जाते थे तब मेरा विजन आ जाता था, मतलब काफी हद तक आ जाता था। मैं च-, अकेले चल फिर पा रही थी, कलर देख पाती थी। तो एक बार ऐसा हुआ था कि मुझे नेगेटिव विजन पूरा आ गया था। तो उसके बाद मैं डॉक्टर से मिलने भी गई अपोलो, तो वो तो बहुत खुश हुई थी और उन्होंने इंजेक्शन वगैरह भी दिए, काफ़ी ट्रीटमेंट भी किया, लेकिन वो इम्प्रूव नहीं हुई, बट वो धीरे धीरे चली गई थी। तो जब मैं डॉक्टर से मिली थर्ड कैंप में तो उन्होंने बोला कि तुमको विजन तो आ जाएगी बट तुम्हें 2-3 महीने एटलीस्ट निकाल के मसूरी में रहना पड़ेगा, पूरा ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा, तब तुम ठीक हो सकती हो। और उस वक्त मेरे बच्चे बहुत छोटे थे तो उनको मैं छोड़ के जाना नहीं चाहती थी, क्योंकि बेटी तो मेरी सिर्फ 5 साल की थी और फर्स्ट क्लास में ही थी, और बेटा जो था वो 7 साल का था, तो 7-8 साल का था बेटा। तो उस दौरान में मतलब मैं छोड़ के जा, ठीक है विजन बहुत इंपॉर्टेंट थी, लेकिन वो ऐसा माहौल था उस वक्त कि जा, जा भी नहीं सकी और मैं अपने बच्चों को छोड़ के जाना भी नहीं चाहती थी। तो बस फिर हो नहीं पाया। तो ऐसे लगा नहीं, साल भर 2 साल के बाद जब विजन बिल्कुल आती भी नहीं दिखी मुझे, तब मुझे लगा कि अब तो शायद कुछ ना कुछ करना पड़ेगा लाइफ में, क्योंकि ऐसे हालांकि मैं घर पे काम वाम करना शुरू कर दिया था मैंने थोड़ा बहुत, लेकिन फिर भी वो होता है ना, खाली दिमाग शैतान का घर होता है। तो वो ऐसा लगता था कि पता नहीं क्या करूं, कैसे जीऊंगी, कब, हर बार नेगेटिव थॉट्स ही आते थे दिमाग में। तो एक करीब 2 साल लगे समझो मुझे ये एक्सेप्ट करने के लिए कि मुझे अब कभी दिखेगा नहीं जिंदगी में।
तो पर मीनल जी, जब आपको ये पता चलता है कि that you know आपके जो भी रोशनी है आँखों की कम्प्लीटली जा चुकी है और वापस आने का भी तो मौका तो नहीं है, तब रिहैबिलिटेशन बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम होती है, because इतना आसान नहीं है एक एक साइटेड इंसान को ब्लाइंड के तरह जीना, रिहैबिलेट कर रिहैबिलेट करना, सब मतलब it's a big thing. तो आपको रिहैबिलिटेशन कैसा, मतलब कैसा उठाना पड़ा ये स्टेप?
करीब 2010 में एलबी प्रसाद गई थी, मतलब किसी ने मुझे बोला कि एक बार वहाँ पे आप चेकअप करा लो, तो मैं चेकअप के लिए ही गई थी। तो वहाँ पे मुझे सीधा उन्होंने रिहेबिलिटेशन सेंटर भेजा, पापा थे मेरे साथ में।
और जब मैं वहाँ गई तो मैंने देखा कि लोग कंप्यूटर चला रहे हैं, वॉकिंग कर रहे थे वहाँ पे कुछ-कुछ लोग। सब जगह कुछ ना कुछ कोई ना कोई कर रहा था, मतलब ऐसे मैंने देखा वहाँ पे थे ब्लाइंड ही, लेकिन वो कुछ ना कुछ कर रहे थे। उनको देख के मुझे काफ़ी अच्छा लगा, लेकिन जैसे ही पापा आए वहाँ पर और वो एक सेकंड भी रुके नहीं, मुझे वहाँ से लेके आ गए घर पे। मतलब वो जो खुशी थी मुझे 10 मिनट की, वो 1 सेकंड में चली गई। पापा ने कहा कि नहीं नहीं मेरी बच्ची को इन सब चीज़ों की जरूरत नहीं है, इसको विजन आ जाएगी करके। जब घर पे आ गई तो कुछ भी नहीं था, क्योंकि वहां तो इतना सब दिख रहा था कि मुझे कोई कंप्यूटर चला रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो मुझे लगा यहाँ पर मुझे कौन बताएगा। वहां तो एटलीस्ट मैं कम से कम किसी का नंबर ही लेके आ जाती तो कम से कम उनसे कांटेक्ट कर लेती थी, मुझे ऐसा लगा। लेकिन पापा नहीं आए तो मेरी एक लड़की से मेरी वहां पर बात हुई थी, तो उन्होंने वहां के एक इंस्ट्रक्टर का नंबर मुझे दिया था कि आप ये कार्ड रख लो, अगर कभी फ्यूचर में जरूरत पड़ेगा तो आप उनसे लैपटॉप वगैरह जॉस या कुछ चाहिए तो वो सेल करते हैं, आप उनसे ले सकती हो करके, उसने मुझे ये कहा था। तो जब मैं घर आई तो मतलब तभी भी काफी टाइम चला गया, लेकिन मैंने मतलब मुझे था कि नहीं मुझे कुछ करना ही करना है। तो मैंने पापा से बहुत फोर्स किया, तो फिर उन्होंने एक लैब कंप्यूटर मुझे ला के दे दिया, बोले ये चला लो। अब आपको देखिए अगर जब हम देख सकते हो तो हम फटाफट से कोई भी चीज जल्दी जल्दी कर लेते हैं। तो मुझे तो पता ही नहीं कि ए कहाँ है, बी कहाँ है, कीबोर्ड की नॉलेज नहीं, चलाना कैसे है, कुछ भी जब पता ही नहीं तो मैं कैसे चलाऊंगी ना। तो उस दौरान में काफी दिक्कतें मुझे फेस करनी पड़ी। फिर एक फ्रेंड थी मेरी वहां पर, तो उसने थोड़ा सा गूगल सर्च करके मुझे बताया कि ऐसे ऐसे कर सकते हो तुम चाहो तो, तो अगर चाहिए तो मैं तुमको डाल के दे सकती हूँ। तो सबसे पहले उसने स्काइप डाल के दिया मुझे, और एक वो जो नंबर जो मेरी फ्रेंड ने दिया, वहां पे एक लड़की ने दिया था मुझे, वो नंबर जब हमने मिलाया तो जब वो ने उसने कहा कि एक बार वो वन टू वन मिलके ही हम आपको समझा सकते हैं कि आप कैसे यूज करेंगे, क्योंकि आप अभी ब्लाइंड हुई है और आपको पता ही नहीं है कि कहाँ पर क्या चीजें हैं, तो जब तक हम आपको दिखाएंगे नहीं फिजिकली आपको पता नहीं चलेगा कि मार्किंग क्या होती है, ब्रेल मार्किंग कहाँ पर क्या है। तो थोड़ा बहुत आपको एक बार तो आपको आना पड़ेगा या फिर हमें आपके घर पे आके बताना पड़ेगा। तो फिर काफी मशक्कत की, घर वालों को काफी समझाया, तो फिर आखिर वो लोग माने। तो फिर एक दिन के लिए वो आए थे, मतलब एक दो घंटे के लिए वो आए थे, और उन्होंने मुझे बताया कि ऐसे ब्रेल मार्किंग होती है फाइव नंबर पे, ऐसे जहां जहां भी होती है, मतलब मोबाइल में या लैपटॉप में। उन्होंने मुझे बताया और उन्होंने मुझे जॉस का डेमो वर्जन इंस्टॉल करके दिया था। उन्होंने बोला कि आप इसे ट्राई करो, अगर कुछ दिक्कत आएगी तो मुझे बताना। तो वहां से फिर ये शुरुआत हुई जर्नी। काफी मेहनत की, मतलब क्योंकि सिखाने के लिए कोई था नहीं उस वक्त, और ना मतलब घर से परमिशन, हम लोग मारवाड़ी से तो हमें ज्यादा बाहर जाना भी अलाउ नहीं करते। स्पेशली जब मैं ब्लाइंड हो गई तो मुझे अकेले तो बिल्कुल अलाउ था नहीं उस वक्त। तो और उन्हें लगता था कि तुम्हें जरूरत क्या है करने की, घर पे सब नौकर है, तुम बैठो तुम्हें हर चीज मिलती है, तुम्हें क्या जरूरत है ये सब सीखने की, मतलब ऐसे थॉट थी घर वालों की। अब दो साल से बिल्कुल खाली दिमाग था, ना मैं किचन में कुछ कर पा रही थी, ना मैं घर में कुछ कर पा रही थी। तो मुझे लगा कि एटलीस्ट मैं कुछ तो सीखूं, मेरा माइंड तो कहीं ना कहीं डाइवर्ट होगा ना। मैं जैसे लैपटॉप मुझे आता नहीं, तो मैं एटलीस्ट टाइपिंग करना ही सीख लूँ तो मुझे एक दिमाग उधर आएगा कि हाँ मुझे ये सीखना है करके।
तो फिर मैंने काफ़ी समझाया घर वालों को, तो फिर तब मेरे हस्बैंड ने बोला कि ठीक है तुम्हें सीखना है ना तो तुम घर पे सीखो, किसी को बुला लो घर पे अगर तुम्हें सीखना है तो, या फिर अपनी फ्रेंड को बुला लो, वो जो मेरी फ्रेंड थी एक्साइटेड, तो उसको बुला लो, वो थोड़ा-थोड़ा तुम्हें सिखा देगी। तो फिर बहुत मैंने ऐसे सीखा। फिर एक लड़का था पंकज दिल्ली से, उससे एक मेलिंग लिस्ट के जरिए मुझसे कांटेक्ट किया था। अब तो खैर वो नहीं रहा, उसने सुसाइड कर ली। उसके भी सेम प्रॉब्लम था विजन, उस जब मेरी उससे बात हुई थी तब उसकी विजन काफ़ी हद तक थी, लेकिन उसने मुझे काफ़ी लोगों से इंट्रोड्यूस कराया जो कि ब्लाइंड ही थे। और धीरे-धीरे कभी किसी ने हेल्प की, कभी किसी ने की। मैंने गूगल सर्च करके काफ़ी सीख लिया था, मतलब इतना सीख लिया कि मैं अपना अपना कंप्यूटर खुद चला सकती थी, इतना मैंने सीख लिया था उस दौरान में। जब पंकज की डेथ हुई तो उसके बाद काफ़ी झटका लगा, क्योंकि मैं खुद उस डिप्रेशन में थी कि मुझे क्या करना है, और उस दौरान में उसने सुसाइड कर लिया तो वो काफ़ी धक्का लगा। तब मुझे लगा कि नहीं, मतलब अ, ये लाइफ नहीं लेना है मुझे, मुझे कुछ ना कुछ अच्छा ही करना है लाइफ में।
आप हमें पंकज की डेथ के बारे में थोड़ा डिटेल्स बता दीजिए ना प्लीज़।
तो अ, पंकज जो है वो दिल्ली से था एक्चुअली। तो सबसे पहला मैं बोल सकती हूँ ब्लाइंड फ्रेंड था मेरा <laughs> मेरी लाइफ का। और जब वो मेरी उससे मुलाकात हुई थी तब उसको काफ़ी हद तक विजन था, वो एलआईसी में काम करता था। और उसका ये था कि उसका विजन धीरे-धीरे लॉस होना शुरू हुआ था, मतलब उसकी एक वाइफ है और एक बेटा और एक बेटी थे। उस वक्त उसकी बे, बेटी जो थी, बेटा या बेटी मुझे याद नहीं अब, पर छोटी थी, डेढ़ साल का था वो छोटा जो बच्चा था उसका सेकंड चाइल्ड, वो सिर्फ डेढ़ साल का था। तो वो काफी शाही लाइफ में रहा है, मतलब ड्राइविंग वगैरह करना सब कुछ खुद से, पूरा डिपेंडेंट नहीं था कुछ भी, टोटली खुद से इंडिपेंडेंट लाइफ में जीता था। और एकदम एकदम मतलब ऐसे वो होता है ना थोड़ा रईस टाइप की लाइफ उसने जी थी। बट उसको आरपी हो गया था और आरपी भी इतना फास्टली रिड्यूस हो रहा था कि उसको ना समझ नहीं आ रहा था कि उसको करना क्या है। तो वो धीरे धीरे ना डिप्रेशन में जाने लगा था। तो जब मेरी उससे लास्ट बात हुई थी तो वो बोलता, उसको गुस्सा बहुत आता था, बहुत ज्यादा गुस्सा आता था, इतना गुस्सा आता था कि वो ना कंप्यूटर फेंक देता था, सीपीयू उठा के फेंक देता था, कभी टीवी तोड़ देता था, इतना गुस्सा आता था उसको। तो जब मेरी लास्ट उससे बात हुई थी, वो ड्रिंक भी करता था काफी। तो वो बोलता है कि जिंदगी में सब ठीक है, साला ड्रिंक के लिए भी घर वालों को बोलना ना इतना खराब लगता है ना कि जाके मेरे लिए शराब लाओ, ऐसी ऐसी जिंदगी में लाइफ नहीं आनी चाहिए किसी की भी, ऐसे वो बोलता था। तो हमने बोला यार छोड़ी भी तो जा सकती है ना, जरूरी है अगर तुमको किसी चीज का एडिक्शन है तो उसको छोड़ दो, अगर तुम्हें नहीं पसंद आ रहा तो अच्छे एडिक्शन भी अपना सकते हो जो तुम खुद से कर सकते हो। वो होता नहीं, खुद से कुछ नहीं कर सकते उसकी लाइफ में, मतलब उसको उसने सोच लिया था कि नहीं मैं खुद से कुछ नहीं कर सकता, बस अब मैं डिपेंडेंट हूँ और इनके ऊपर डिपेंड ही रहूँगा। और पता नहीं उस रात क्या हुआ मुझे नहीं पता, क्योंकि उसी दौरान एक एक दिन के लिए मैं बाहर चली गई थी। तो मेरी उस एक दिन उससे बात नहीं हुई और रात को साढ़े बारह बजे उसकी वाइफ का फोन आया कि उन्होंने ऐसे ऐसे कर, डेढ़ बजे उनका फोन आया कि साढ़े बारह के आसपास उन्होंने ऐसे कर लिया।
तो वो काफ़ी डिप्रेशन वाला मोमेंट था क्योंकि मेरी लाइफ में भी ऐसे ही चल रहा था। मुझे भी बहुत फील होता था कि सच में ऐसी लाइफ, क्योंकि बच्चे मेरे छोटे थे बहुत, मैं बच्चों को देख नहीं सकती थी। तो ये था ना कि बस बच्चों के लिए ही मुझे ज़्यादा फील होता था कि कल मुझे कुछ हो ना हो, बच्चों का कौन देखेगा, कौन करेगा, ये थॉट माइंड में बार बार आता था। और जब उसने सुसाइड कर लिया तो मुझे भी लगा कि क्या मुझे भी यही कर लेना चाहिए क्या। लेकिन जब उसकी वाइफ से बात की, उनके छोटे-छोटे बच्चों को देखा, तो मुझे लगा उसने बहुत गलत किया। मतलब एटलीस्ट वो होता तो उनका ये था ना कि हाँ है कोई ना कोई, उसकी वाइफ कुछ ना कुछ कर लेती थी आगे चल के, हो सकता है, लेकिन उसको सुसाइड नहीं करना चाहिए था। मुझे वो बहुत हर्ट हो गया, तो शायद मैंने उसी, इसी के कारण ये स्टेप नहीं उठाया, ये कह सकते हैं। वरना मुझे बहुत लगता था कि क्योंकि ये होता है ना कि हम बच्चे तो छोटे हैं, हस्बैंड को दूसरी वाइफ मिल जाएगी तो बच्चों को नई माँ मिल जाएगी और वो थोड़ा उनका केयर कर लेगी। लेकिन जब सामने ऐसे देखा तो फिर लगा कि नहीं नहीं, अपने बच्चे कैसे भी हो, जितना अच्छे से मैं रखूंगी आने वाली दूसरी माँ तो नहीं रखेगी ना, तो मुझे ही इनको देखना है। हो सकता है मैं कुछ और अच्छा कर लूँ अपने बच्चों के लिए, ये सोच के मतलब वो एक लाइफ में टर्निंग मोमेंट आता है ना, बस वो एक टर्निंग मोमेंट था मेरी लाइफ में। पंकज का ये था कि उसको अपने आप में ही बेचारे टाइप की फीलिंग आ गई थी कि मैं बेचारा हो गया, मेरे लिए सबको तकलीफ उठानी पड़ती है, मेरे लिए ये करना पड़ता है, मेरे लिए वो करना पड़ता है। तो मुझे लगा कि नहीं, मुझे ये थॉट लानी ही नहीं है किसी के ऊपर भी, मैं खुद अपना डिपेंडेंसी को दूर करूंगी, मतलब अपने, अपने पैरों पे खुद खड़ी होंगी, अपने बच्चों को खुद देखूंगी। मतलब ये था ना कि मन में आता कल बच्चे बड़े होंगे तो शादी भी हम कैसे करेंगे, क्या बोलेंगे कि यार तु, तुझे तो तेरी सास की सेवा करनी पड़ेगी। कॉमनली हमारे लोगों में यही होता है ना, जब हम मारवाड़ी फैमिली से बिलोंग करते हैं तो सारी चीज देखते हैं। अगर मैं उनकी जगह पे होती तो ऑब्वियस है कि मैं भी अपने बच्चों के लिए जब कोई किसी लड़का लड़की को ढूंढूंगी तो मैं भी यही सोचूंगी ना कि उसको ज्यादा से ज्यादा आराम मिले। तो अगर कोई ब्लाइंड माँ को देखेगा तो कोई भी क्यों शादी करेगा, क्यों मेरी सेवा करेगा वो बिना मतलब के। तो मुझे था कि मैं ऐसा नहीं करूंगी कि कोई मेरी सेवा करे।
मीनल जी, अ, मुझे ये बताइए आपका फैमिली सपोर्ट कैसा था during your early days of visual impairment?
Family support मतलब वैसे तो बहुत अच्छा था क्योंकि काम मुझे कुछ करना नहीं पड़ता था हर जगह पे। ये था कि मुझे घर मतलब जाना आना कहीं पे भी अलाउ नहीं था, मैं अकेले जाना जा नहीं सकती थी, आ नहीं सकती थी। बाकी हर चीज़ का मुझे सपोर्ट था, वो कहीं भी ले जाते थे, लाते थे घूमने फिरने का, वैसे किसी चीज़ का कोई ऑब्जेक्शन नहीं था घर में। कहीं भी मुझे जाना हो सब लोग रेडी रहते थे आने जाने के लिए, ले जाने के लिए कहीं पे भी। बट ये था कि मैं उससे हट के कुछ करना चाहती थी, मतलब हट के इन the sense कि मैं खुद से जाना चाहती थी, खुद से चलना, जैसे मैं मोबिलिटी सीखना चाहती थी तो वो मुझे अलाउ नहीं था घर में। आज भी मतलब नहीं अलाउ है, आज भी मेरी, मेरी मोबिलिटी बिल्कुल ज़ीरो है। बट वैसे सपोर्ट मुझे हर चीज़ का रहा, मैं जो चीज़ बोलती थी मुझे मिल जाता था। मैं जो मतलब जैसे मुझे लाइफ चाहिए वैसे मुझे वो लोग दे देते थे। फर्क सिर्फ इतना था कि मैं खुद से करना चाहती थी, उस वक्त ये था कि वो, वो लोग मेरे लिए करते थे, ऐसा था।
Radio Udaan से जब से जुड़े हैं, You are inspiring every blind individual in the country और you become a role model for them. And आप इतना कुछ कर रहे हो आप radioudaan के through, you know every listener, every listener is you know getting empowered with the kind of uh, programs you guys are organizing through Radio Udaan. So हमें radioudaan के बारे में कुछ बताइए।
radioudaan के बारे में जानने के लिए आ, मैं बता दूं कि जैसे मेरी विज़न गई थी तो उस वक्त जब लगता था कि मुझे कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। मैंने छः महीने लगे, मैंने कंप्यूटर वगैरह सब सीख लिया। जैसे मैंने कहा कि मैंने स्काइप से जुड़ी और वहाँ से कुछ कुछ लोगों से जब मैं मिली तो एक अच्छी खासी ग्रुप फ्रेंड सर्कल हो गया मतलब मेरा, तो काफ़ी लोग हम लोग मिलने लगे आपस में। डेली हम बातें करते थे, लेकिन बातें करते करते लगा कि यार कब तक ऐसे ही बातें करते रहेंगे, कुछ ना कुछ तो हमें करना पड़ेगा ना। तो तब आया कि आ, हमने पहले तो स्कूल ओपन करने का सोचा था कि हमें लगा कि काफ़ी सारे ऐसे डिसेबल हैं जिनके लिए हम स्कूल ओपन कर सकते हैं। लेकिन फिर अचानक से एक फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि नहीं नहीं हम रेडियो स्टार्ट करते हैं क्योंकि मीडिया नहीं है किसी के पास भी और इसे हम काफ़ी चीज़ें एक साथ कर सकते हैं क्योंकि रेडियो एक ऐसे मॉल है जहाँ पर आप हर तरीके की शॉप लगा सकते हो। आपको किसी चीज़ का ऑब्जेक्शन नहीं होगा, चाहे वो एंटरटेनमेंट हो, चाहे आपको कोई न्यूज़ देनी हो या कोई इन्फॉर्मेशन देना हो, एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म हो सकता है, ऐसा सजेशन था। और मुझे लगा कि सही बात है यार, ऐसा कोई मीडिया है नहीं। अगर हम देखो तो मेन स्ट्रीम में इतनी दुनिया भर की मीडिया है, चाहे प्रिंट में ले लो चाहे टीवी मीडिया में ले लो, लेकिन कहीं पे भी आप देखें कितने कम ऐसे प्लेटफॉर्म है जहाँ पर डिसेबल की इन्फॉर्मेशन दी जाती है। अगर हम उंगलियों से गिने तो गिनने के लिए भी हमारे पास कुछ है नहीं। बहुत से लोग किसी ने कोई क्लियर कर लिया, कोई अचीवमेंट कर लिया, तो कोई एक आधी बार कोई एक आधी न्यूज़ सुनने को मिल जाए तो मिल जाए। बाकी आप खुद भी कभी नोटिस करिएगा, हमें कहीं पे भी किसी भी मीडिया पे हमें डिसेबल से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन मिलती ही नहीं है। तो इसलिए मुझे लगा कि रेडियो बहुत सही सजेशन रहेगा और उसी वक्त फिर हमने स्टार्ट किया। चैलेंजेस तो बहुत आए, लेकिन हम छः लोगों ने मिलकर इसको स्टार्ट किया, जिसमें से एक मैं थी और बाकी मेरे सारे पांच मेंबर थे। एक तो अभी आईएएस ऑफिसर बन गया तो उसे छोड़ना पड़ा, तो अब हम फिलहाल पांच लोग हैं इसमें जिसने इस रेडियो की शुरुआत की है। लेकिन जो पहला महीना था ना हमारा, तब हम लिसनरशिप को देख के बहुत हैरान थे, इतना अच्छा रिस्पॉन्स मिला हमें, हम सोचे ही नहीं थे कि हमें सौ दो सौ लोग सुनेंगे, लेकिन हमें पहली बारी पाँच हजार लोगों ने सुना।
पाँच हजार फर्स्ट मंथ।
जी, तो वही काफ़ी सक्सेस फील हुआ, काफ़ी अच्छा फील हुआ और बस उसके बाद धीरे धीरे हम बढ़ते गए और आज पैंतालीस से पचास हजार तक लोग हमें सुनते हैं एवरी मंथ।
पचास हजार लिसनर्स।
जी।
ऑसम, कंग्रेचुलेशंस।
<laughs> Thank
तो मुझे बताइए मीनल, radioudaan को सुनने के लिए लिसनर को क्या करनी चाहिए? मतलब how how would I get access to Radio Udaan?
Radio Udaan को सुनने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं। सबसे पहला और इम्पोर्टेंट कि आप आईफोन और एंड्रॉयड में हमारी ऐप है रेडियो उड़ान के नाम से, R A D I O U D double A N, ये स्पेलिंग है उसकी। तो इस नाम से ऐप है, आईफोन के लिए भी है और एंड्रॉयड के लिए भी है। अगर आप आईफोन और एंड्रॉयड मतलब अगर आप मोबाइल से नहीं सुनना चाहते हैं तो हमारी अपनी वेबसाइट है W W W dot radio Udaan dot com, वहाँ पर भी एक प्ले बटन है, लिसन नाउ का ऑप्शन है, तो वहाँ से भी आप डायरेक्ट सुन सकते हो, कहीं से भी पीसी वगैरह से, लैपटॉप पे अगर सुनना चाहते हो तो। अदरवाइज लैपटॉप के लिए भी हमने वहाँ पर एक प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है, तो आप उसको डाउनलोड करके उस, उसको आप अपने डेस्कटॉप पे सेव करके सुन सकते हो। या फिर अगर आप स्मार्ट स्पीकर्स यूज़ करते हैं जैसे कि गूगल या अलेक्सा, इवन आप अपने आईफोन में भी एप्पल का अगर आप स्मार्ट स्पीकर यूज़ करते हैं तो किसी को भी आप बोलेंगे कि, अ, Alexa play radio Udaan from tune in, तो वो चला देगी।
Radio Udaan एक फ्री रेडियो सर्विस है, right?
Yes, it's a online radiosstation.
awesome. आप जो बता रहे थे पचास हज़ार लिसनर्स, सो इसमें से नॉर्मल साइटेड लोग भी बहुत सारे होंगे, राइट?
जी, मुझे ये बताते हुए बड़ी खुशी होती है कि जब हमने शुरुआत की थी हम सारे ही डिसेबल थे, बट आज ऐसा है कि हम, मैं बता सकती हूँ कि आज मेरी नॉलेज में दो लड़कियाँ ऐसी हैं जिन्होंने रेडियो उड़ान पे पीएचडी की है।
Awesome.
और अभी हमारे पास अगर रेशियो में हम देखें तो, अ, हंड्रेड में से फोर्टी परसेंट साइटेड लोग हैं जो कि हमारे रेडियो पे इंटर्नशिप कर रहे हैं।
I request all my listeners to try out Radio Udaan once, please. You know, try to play Radio Udaan while you're driving, or you know, you can access Radio Udaan uh, from any corner of this world because this is streamed over internet. तो सब लोगों को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ because the brains and the hands and the power behind Radio Udaan is all by disabled people. Meenal, मुझे बताइए आपका एंट्री स्पोर्ट्स में कैसा हुआ?
स्पोर्ट्स में एक्चुअली, अ, मैं यहाँ पर एक स्कूल में विजिट की थी, रेडियो उड़ान का ही एक प्रोग्राम था। अ, हम एक स्मार्ट डिवाइसेस के बारे में बताने जा रहे थे, उस स्कूल में विजिट किया था मैंने। तो वहाँ पर बहुत से छोटे-छोटे बच्चे थे जो कि काफ़ी स्पोर्ट्स में इंटरेस्टेड थे। तो उन्होंने कहा कि दीदी ऐसा कुछ स्पोर्ट्स के लिए भी स्टार्ट करो, हमें काफ़ी हेल्प चाहिए होती है लेकिन कोई हेल्प नहीं करता, हमें जाना होता है नेशनल लेवल पे भी हम खेलना चाहते हैं। जूडो खेलते थे वो बहुत ज़्यादा। तो तब जब उन्होंने कहा तो फिर वहाँ पर एक लड़का था, उसने कहा कि दीदी अगर आप थोड़ा सा मैनेज कर सकती हो तो हम एक पैरा ओलंपिक एसोसिएशन स्टार्ट करते हैं तेलंगाना में। मैंने कहा ठीक है, मैं ट्राई ज़रूर करूँगी क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा नॉलेज है नहीं इस फील्ड में और ऑलरेडी मैं रेडियो उड़ान से भी जुड़ी हूँ, तो मैं थोड़ा बहुत सपोर्ट मैं ज़रूर कर दूंगी तुमको। तो उन्होंने कहा कि हमें सिर्फ आपका हाँ चाहिए, बाकी हम कर लेंगे, हमें सिर्फ एक मॉरल सपोर्ट चाहिए कि आप हमारे साथ हो।
मैंने कहा ठीक है। तो फिर इस तरीके से जब उन्होंने कहा तो फिर उस साल में अ, काफ़ी, अब तो समझो कोविड से पहले की बात है, 2017 या 18 की बात है, तब हमने para Olymp Telangana para Olympic association start किया था और अभी चल रही है। इसमें काफ़ी बच्चे हैं जो यहाँ से दिल्ली जाते हैं नेशनल लेवल पे खेलने के लिए और अच्छा भी खेल रहे हैं।
ऑसम। और आप वो जो ऑर्गेनाइजेशन है, एसोसिएशन, उसकी प्रेसिडेंट हो, राइट?
जी जी।
मीनल जी, अगर किसी को आपको सपोर्ट करना है, अगर किसी को आपको रेडियो उड़ान को स्पॉन्सर करना है, तो can they do that?
Surely can do that. हमारा रेडियो उड़ान पे ही सपोर्टर्स का एक हेडिंग है, आप वहाँ पर जाकर डायरेक्टली हमें सपोर्ट कर सकते हैं या फिर आप कांटेक्ट कर, कर, कर सकते हैं। जैसे हम ये रियलिटी शो जो हम करते हैं इसमें हम टाइटल भी देते हैं, तो पिछले दो सालों से वो टाइटल सेवलॉन ने ही लिया है, जैसे उड़ा सेवलॉन उड़ान आइडल के नाम से था वो। तो ऐसे कोई टाइटल अगर स्पॉन्सर करना चाहता है तो वो हमें कांटेक्ट कर सकता है हमारे वेबसाइट पे विजिट करके, कांटेक्ट अस पे जाके।
Through Radio Udaan's website, uh, people can contribute, right?
या।
I feel really proud to tell my listeners that Minal is a government employee. She's working with Telangana government. So, Minal, uh, please l- tell us more about your work.
और जॉब में डेप्यूटी कमिश्नर ऑफिस में as a junior assistant job करती हूँ। और ये जो डेप्यूटी कमिश्नर ऑफिस है ये पुलिस से रिलेटेड नहीं कह सकते हम डायरेक्टली। जो टेंपल डिपार्टमेंट होता है उनका काम हम देखते हैं, चाहे मंदिर का कंस्ट्रक्शन का काम हो, बजट हो, या फिर वहाँ पे आसपास के जो काम हो रहे हैं या उनकी जो प्रॉपर्टी है उनकी जो डीलिंग है, वो सारा काम हम लोग करते हैं।
Tell me more about uh, how your children are like. अभी तो बड़े हुए होंगे, राइट? तो like how, like you know, how they feel about uh, their blind mother.
जी जी। <laughs> अब तो उनको बहुत अच्छा लगता है क्योंकि जब मैंने मैं जब मैं विजन लॉस हुई थी तो मैंने बताया कि मैं ज़्यादातर बच्चों के बारे में ही सोचती थी। तो मुझे ये लगता था कि अ, मतलब बच्चों की शादी कैसे होगी, ये था मेरे दिमाग में। तो 2011 में मैं एक वॉकिंग interview के लिए गई थी बेटे को लेकर सबसे पहली बार। तो अ, मैंने सोचा भी नहीं था कि वहाँ पे, क्योंकि मैंने 2010 में तो कंप्यूटर सीखना स्टार्ट किया था और 2011 में मैं चली गई, एक साल ही हुआ था मुझे सिर्फ। और वहाँ पे काफ़ी सारी मल्टीनेशनल कंपनियाँ आई थी और विप्रोस में मेरा interview लिया ऐसे रैंडमली और इत्तेफाक से मैं वहाँ पे सेलेक्ट भी हो गई। मुझे इतना खुशी हुआ ना उस वक्त, वो बहुत अच्छा मोमेंट था कि एक बार पहली बार मैं हिम्मत करके घर से बाहर निकली बेटे को लेके।
बिना किसी को बताए, और जॉब मिल गया तो बहुत खुशी हुआ। लेकिन जब घर पे आके बोला कि ऐसे मुझे विप्रो में सिलेक्शन हुआ है, तो घर वालों ने मना कर दिया कि को, कोई ज़रूरत नहीं घर जॉब करने की, चुपचाप से घर पे बैठे रहो।
तो आपको दिल you know definitely टूटा होगा, राइट?
<laughs> हाँ, बहुत, क्योंकि मेरा सपना था कि एटलीस्ट मैं अपने पैरों पे खड़ी रहूँगी तो मतलब कि बेचारी टाइप की फीलिंग नहीं रहेगी, एक अच्छी लाइफ मैं अपने बच्चों को दे सकती हूँ, ऐसा मुझे लगा था। लेकिन घर वालों ने मना कर दिया। फिर मुझे भी लगा कि क्योंकि उस वक्त बच्चे भी छोटे थे तो मुझे लगा कि फिर बच्चों का पीछे से कौन ध्यान रखेगा, और मैं मल्टीनेशनल कंपनी में काम करती हूँ तो मुझे एटलीस्ट 10-12 घंटे तो घर से बाहर रहना ही पड़ेगा, और 10-12 घंटे मतलब ऑलमोस्ट पूरा दिन ही हो जाता है, फिर घर पे आके बच्चों को देखना बहुत मुश्किल लगा था। तो मैंने भी कोई खास जोर नहीं लगाया, हालांकि फील तो मुझे बहुत हुआ था। लेकिन फिर 2014 में हमने रेडियो शुरू कर लिया था, तो थोड़ा टाइम पास हो जाता था आराम से, ऐसा लगता था कि चलो कुछ कर रहे हैं। फिर 2015 तक काफ़ी सक्सेस मिल गई थी हमें, काफ़ी लोग जानने लगे थे, कहीं पे भी देखो ना तो ऐसा आता था कि अच्छा मीनल दी, radioudaan वाले मीनल दी बोल रहे हैं, ऐसे ऐसे एक वो बन गई थी मतलब इमेज। लेकिन 2015 में मुझे ये गवर्नमेंट जॉब का पता लगा, तो फिर मुझे लगा, मैंने पहले घर वालों से पूछ लिया था अप्लाई करने से पहले कि गवर्नमेंट जॉब है, अगर आप लोग परमिशन देते हो तो मैं इस, इसमें अप्लाई करती हूँ। तो उन्होंने कहा कि एक वो होता है ना गवर्नमेंट जॉब में लोग भले ही कुछ हो ना हो, एक जॉब सिक्योरिटी ज़रूर होती है, Secure ज़रूर होती है।
Yeah.
तो वो उस कॉन्सेप्ट को लेकर उन्होंने हाँ कर दी, तो और फिर मुझे जॉब मिल भी गया। हम्म, तो ये था। और जब जॉब करने लगी तो काफ़ी अच्छा लगने लगा, क्योंकि धीरे-धीरे चीज़ें काफ़ी इम्प्रूव होती गई लाइफ में। मैंने कंप्यूटर सीख लिया, बच्चों को भी मैं धीरे-धीरे अपने जो जो मुझे आता रहा मैं बच्चों को सिखाते रही, बच्चे पढ़ लिए भी, मतलब वो हो गया ना, क्योंकि अब मुझे पता लग गया, मैं कंप्यूटर के थ्रू काफ़ी चीज़ें सीखने लग गई, तो मैं उनको भी बताने लगी, नहीं तुम ये नहीं ये कर लो, तुम ये नहीं ये कर लो। तो अब ये हो गया कि मैं उनके साथ में रह के काम कर सकती हूँ, उनको बता सकती हूँ, उनके साथ डिस्कस कर सकती हूँ, क्योंकि करंट सोसाइटी में क्या चल रहा है ये मुझे पता है। तो आज ये है कि बेटा दुबई में काम करता है और बेटी फाइनल ईयर में है। <laughs>
They are proud of their mom.
हाँ, ऑफ कोर्स they are. क्या होता है ना कि जब पहले ये होता था कि बेटा हालांकि मेरा बहुत कम बात करता है, लेकिन जब मैं ऑफिस आती थी तो वही मुझे लाना ले जाना करता था हर बार, जहाँ भी जाना हो, जहाँ भी, क्योंकि बेटी उस वक्त छोटी थी बहुत, तो कहीं भी जाना हो लेके जाता था, उसको कभी ऐसे फील नहीं होता था। लेकिन जब वो मुझे देखता था ना तो उसको लगता कि नहीं मुझे भी कुछ करना चाहिए, मम्मी ऐसे इस कंडीशन में भी कुछ कर सकती तो मैं तो ठीक ठाक हूँ, मुझे तो पहले ही कर लेना चाहिए। तो वो 12 या 13 इयर्स का था, 12 नहीं 14 इयर्स का था, तब से ही उसने इवेंट मैनेजमेंट ज्वाइन कर लिया था। उसे लगा कि नहीं मुझे भी कुछ ना कुछ लाइफ में करना ही करना है करके। और फिर जब बेटी को मैं बे-, क्योंकि अब बेटा बिजी रहने लग गया, तो फिर मुझे लगा कि नहीं बेटी को भी थोड़ा आगे लाना चाहिए हर चीज़ में। तो मैं पहली बार अपने शहर से अपनी बेटी जो कि 7 साल की थी उसको लेके दिल्ली गई थी अकेली फर्स्ट टाइम, मतलब ब्लाइंड होने के बाद। पहले तो मैं जाती थी और घर में अलाउ नहीं था, तो मैंने काफ़ी लड़ झगड़ के कि नहीं मुझे जाना ही जाना है, जाना ही जाना है। तो फिर उन्होंने एक सर्वेंट को मेरे साथ भेजा, मैं, मेरी बेटी और मेरा एक सर्वेंट साथ में चला पहली बार। अगली बार फिर 2-3 बार उन्होंने जब सर्वेंट को भेजा तो उनको थोड़ा कॉन्फिडेंस आ गया घर वालों को, नहीं नहीं अकेले मैनेज कर लेगी। तो फिर बाद में मैं अब बेटी को लेके कहीं भी चले जाती हूँ आराम से, तो कोई इशू नहीं आता अब इतना।
बट अनफॉर्चुनेटली क्या है ना रियलिटी मीनल जी, सब फैमिलीज एक जैसे नहीं होते हैं। जनरली you know ऐसे ऐसे फैमिलीज भी you know देखने को मिले थे लाइफ में जो you know उन, उनकी आँखें चले जाती हैं तो या कुछ you know ऐसी डिसेबिलिटी आ जाती है सडनली, तो फैमिली से उनको दूर किया जाता है। तो हस्बैंड जो होता है ना उनको वो वाइफ को छोड़ देते हैं, फैमिली से निकाल के दूसरे शादी करते हैं।
जी।
तो उस तरह से स्टोरीज भी सुनने को मिलते हैं दुनिया में।
हाँ, होता है। मेरे साथ में ही एक केस हुआ था, मतलब जब मेरी विजन गई थी उसी दौरान मैं एक लड़की की भी विजन गई थी, उसको उसके हस्बैंड ने छोड़ दिया था। तो उस वक्त मुझे काफ़ी लोगों ने कहा भी था कि ऐसा हो जाएगा, तो मुझे लगा नहीं मतलब कि कभी ऐसे लाइफ में होगा, पता नहीं। वो कॉन्फिडेंट था मेरे अंदर, बहुत स्ट्रांग थी, मुझे बोलते थे लोग। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें मुझे लगती है कि अपने हाथ में भी होती है। मैं ऐसा मानती हूँ, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि सोसाइटी पूरी तरह से अच्छी है, बट अगर आप अपने आप को कमज़ोर दिखाओगे तो आपका सामने वाला डेफिनेटली इस्तेमाल करेगा ही करेगा। तो जितना हो सके अपने आप को स्ट्रांग करो ताकि कोई और आपको यूज़ ना करे।
या आ, आप देखिए मीनल जी, अभी आपके पास ये सवाल आ ही गया है। देखिए जनरली मेरे हर एक शो में, हर एक एपिसोड में ये सवाल आ, मेरे गेस्ट को फेस करना ही पड़ता है और you know ना करने की कोई you know option ही नहीं है। You can not say no. Now this question to you is, अगर आपको पूरी ताकत है, you know if you have full power to change something in this country, तो क्या है वो, मतलब what what would be that?
अगर मेरे पास पूरी <laughs> पावर है तो मैं सबसे पहले तो पूरे देश को accessble करना चाहूँगी। accessble इन द सेंस कि जो ये आ, आज ही मुझे एक ख्याल आया था कि जैसे हम छोटी-छोटी बातों पे भी जैसे अ, चालान लगते हैं गाड़ी पे जब हम जाते हैं, टिबर जाते हैं, जिब्रा लाइन क्रॉस कर देते हैं, तो वैसे ही सफाई के लिए भी चालान जब इंडिया में लग जाएगा, मुझे लगता है काफ़ी चीज़ें तो बहुत इम्प्रूव हो जाएगी। तो छोटी-छोटी बातों से मैं, अगर मुझे सारा राइट मिल जाए तो मैं सबसे पहले तो इंडिया को सफाई के लिए सफाई ही करना चाहूँगी इंडिया की।
So you want to see clean India.
या। <laughs>
हाँ, हाँ, तो आशा करता हूँ।
हालाँकि मोदी जी कर रहे हैं ये सब कुछ, लेकिन फिर भी अभी भी बहुत चीजें हैं जो कि करनी चाहिए।
Exactly, exactly. I wish, I wish your, you know, your dream definitely will come true soon because we have Modi ji with us. <laughs>
<laughs> या।
Thank you so much, Minal ji. It was awesome talking to you. बहुत अच्छा लगा आप, आपसे बात करके और you know बहुत खुशी हुई है radioudaan के बारे में सुनकर और radioudaan को जल्द से जल्द you know जल्द से जल्द कमर्शियल स्टेटस मिल जाए and Radio Udaan should be a commercial successful a big radio broadcast company in the country. उसकी आशा करता हूँ मैं Minal ji.
Thank you Suman, thank you so much for your support. और मैं भी उम्मीद करती हूँ कि काफ़ी लोगों को सपोर्ट मिलेगा हमसे भी, और मैं चाहूँगी कि उनसे भी हमें सपोर्ट मिले। तो आप हमारे रेडियो को ज़रूर सुनिएगा और जहाँ पे भी आपको लगे कि यहाँ पर हमें कुछ चेंजेस की ज़रूरत है, बिल्कुल आप बेझिझक होके हम, हमें बताइएगा। आप हमें यूट्यूब पे भी सुन सकते हैं, अगर आप एक बार फॉर अ ट्रायल देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे भी आप radioudaan सर्च करेंगे तो काफ़ी कुछ कंटेंट आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। तो एक बार सुन के आप ज़रूर फीडबैक दीजिएगा और बताइएगा कि हमारा रेडियो या हमारी ये जो कोशिश थी वो कैसी है।
I request all my listeners to please, uh, look for Radio Udaan on internet and try, uh, listening to that, because the more you listen, the more support you are giving to a big community of blind people. Thank you, Minal.
Thank you, thank you so much.